Assalamu alaikum, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये ब्लॉग में आपको कोई शॉपिंग ब्लॉग नहीं देखने मिलेगा, पर ये ब्लॉग में आपको शादी के रिलेटेड देखने मिलेगा। जैसे आपने टाइटल में तो पढ़ ही लिया होगा, शादी के रिलेटेड आपको कुछ देखने मिलेगा। और हाँ, बहुत टाइम हो गया मैंने वीडियो अपलोड नहीं करी। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी आपके आ, कुछ ना कुछ डालते रहूँ, वीडियो वगैरह व्लॉगिंग करते रहूँ। यहाँ पे सुबह का टाइम हो रहा था और हम नाश्ता कर रहे थे। और यहाँ पे ये जो पाव है, ये क्रीम पाव है, इसके अंदर बहुत से लोगों को पता होगा, तो ये भी हम खाते हैं सुबह नाश्ते में। ये मेरा भाई खाता है और ये चाय जो है पापा को देना है क्योंकि पापा नाश्ता कर रहे थे। और ऐसा होता है कि पापा को कभी जल्दी जाना होता है तो पापा फिर जल्दी ही कर लेते हैं और पापा के नाश्ता करने के बाद, खाना खाने के बाद ही हम खाना खाते हैं। और वही बस उठा रही है और फिर हम लोग नाश्ता करने बैठे हैं। हम लोग नाश्ता करने बैठे ही थे तो मेरी नानी ने बोले कि अंडा बनाना है, तो वो खुद ही बनाया अंडा। और मतलब उनको बहुत शौक़ है, मैं हर टाइम बताई कि उनको बहुत शौक़ है कुकिंग का, तो कुछ भी रहेगा कुकिंग का तो उनके रहते हुए कोई कुछ बना ही नहीं सकता। और यहाँ पे हम लोग उनका इंतज़ार करें, वो एक अंडा बना लेंगे। एक अंडा बनाने में कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कोई नेगेटिविटी बात नेगेटिव बात नहीं है ये कि हम बैठे और वो अंडा बना रहे हैं। तो उनकी हेल्प मैं कर रही थी, उनको जो भी देना करना था मैं कर रही थी और वो अंडा बनाए और हम सब बैठ के मिल के ही नाश्ता करें। तो यहाँ पे उनका नया स्टाइल मैंने देखी कि ये जो है इस पर किचन टेबल पे ही वो अनियन कट कर रहे थे। और यहाँ पे ना ये मसाला जो है आ, मैंने क्या बनाई थी, पनीर टिक्का बनाई थी, उसको फ्राई करी थी। इतना टेस्टी यम्मी बना था, चटपटा बना था ना, तो वो मसाला वैसे ही रखा हुआ था। तो हम लोग उसको खा, हम लोग सोचे कि वो है तो वो खाया खाना खाना चाहिए। और यहाँ पे मैंने उनको मिर्ची दी, एक मिर्ची। और ये बहुत अलग ही तरीके से अंडा जो है बनाते हैं, बहुत टेस्टी बनाते हैं। और यहाँ पे बर्तन वगैरह जो है धुल के हो चुके हैं, रखे हुए यहाँ पे। बस नाश्ता करने के बाद उसको लगाना रहेगा। और यहाँ पे अंडा बनाते हैं, यहाँ पे ओवन में ये गर्म भी हो जाएगा और फिर उसके बाद हम नाश्ता करने बैठते हैं। और कैसी लग रही है आपको मेरी वीडियो ज़रूर से बताना। व्लॉगिंग जो शॉपिंग व्लॉगिंग है वो सब कैसी लग रही है ज़रूर से बताना। और यहाँ पे पापा का भी चाय भी भी क्या हो गया था और यहाँ पे मैं रख दूँगी अभी, फिर उसके बाद हम नाश्ता कर लेते। नाश्ता करने के बाद मैं आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ जो है शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताई थी कि Jannatti Zevar जो है जिसकी शादी होने वाली होती है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने शेयर करी थी, तो मैंने जो है उर्दू में मेरे पास थी तो मैंने सोची कि हिंदी में मैं अपने पास रखूँ ताकि अभी मेरी बहन की शादी है तो अच्छे से पढ़ ले, क्योंकि ये होता है ना उर्दू के जो अल्फाज होते हैं, क्योंकि एकदम अच्छी उर्दू बोले तो नहीं आती, जैसे कि हार्ड वर्ड्स वगैरह हो जाते तो हिंदी इंग्लिश जो अच्छे से आ जाती तो मैंने सोची कि कोई भी चीज़ की तकलीफ़ नहीं होना चाहिए पढ़ने में। ऐसा होता है ना कि नहीं आता ना पढ़ने तो फिर छोड़ देते, फिर अगर नहीं आ रहा है पढ़ने वर्ड्स जो हार्ड है तो वो समझ में नहीं आएगा तो क्या मतलब होगा पढ़ के। तो ये जो किताब मैंने ना, हम लोग जब बम्बई गए थे तब मैंने ली थी। बम्बई हम लोग जब गए थे तो ये सब किताबें जैसे मैंने बताई हूँ बम्बई में ही मिलती है। और तो ये किताब भी मैंने फिर वहीं से बम्बई ली, मैंने उसको मेरी बहन को एज अ गिफ्ट इसको मैंने दी हूँ ताकि ये आने वाली ज़िंदगी जो अपनी आसानी से और अच्छे से गुजारे। इसमें हर चीज़ बताई है, औरत शादी के बाद, औरत बालिग, औरत का बचपन, औरत बालिग हो जाती है, औरत जब शादी हो जाती है और फिर औरत जब माँ बन जाती है, इसमें सब लिखा है, सास ससुर के जो भी झगड़े फसाद जो भी होते हैं उसके बारे में। इसमें लिखा औलाद की परवरिश का तरीका है, सास बहू के झगड़े और उनका हल भी है, इस्लाम में औरत का क्या मर्तबा मकान है, मकाम है। नमाज़, वज़ू, गुस्ल, रोज़ा, ज़कात, हज और हैज़ के भी मसाइल, हैज़ बोले तो पीरियड्स के मसाइल हैं। और रोज़ी की बरकत की वज़ाइफ मतलब वज़ीफ़ा है, कुरान पाक की कुछ सूरतें के इसमें लिखी हुई तो ये सब इसके अंदर है और बहुत अच्छी किताब है और इसलिए मैंने ये लेके आई हूँ ताकि पढ़ने में कोई भी मुश्किल ना हो और जैसे कि हार्ड वर्ड है तो हो, होते हैं तो फिर इंसान रख देता है कि नहीं आ रहा पढ़ने के लिए तो इस वजह से मैंने ये उर्दू में उसको ला के दी हूँ ताकि वो भी पढ़े और मैं भी पढ़ी क्योंकि हिंदी में होता है ना जैसे लैंग्वेज अपने मुँह पे रहती है जो चीज़ अपन को आती है हमें आती है पढ़ने के लिए वो चीज़ हम पढ़ेंगे तो उससे ज़्यादा मज़ा आता है वो लैंग्वेज में ज़्यादा मज़ा आता है। उर्दू आती है पर एकदम अच्छे से <laughs> नहीं आती है, ऐसा बताने का मतलब है। मतलब जो हार्ड वर्ड्स है, पढ़ तो लेंगे पर समझ में नहीं आएगा। और यहाँ पे जो दरवाज़ा, ये जो कबर्ड है, इसके अंदर मेरी सारी शॉपिंग हो चुकी है, मैंने सारा अपने इसमें रखी हूँ। तो ये जो बैग है, ये मम्मी ने लिए है मेरे लिए। हम जब शॉपिंग कर रहे थे तो ये बैग लिए हैं मेरे लिए और डेली यूज़ के लिए ऐसा जब भी जाएँगे बाज़ार वगैरह या कहीं पे भी जाए तो यूज़ करने के लिए। और ये जो टेबल पे आपको जो दिख रहा है तो ये ये टेबल पे ना ऐसा कपड़ा रखा हुआ था तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो फिर मम्मी ने ये ले लिए ताकि कवर, टेबल कवर जो है ये ले लिए। ये ना एज ए दस्तरखान भी यूज़ कर सकते हैं, वो उन लोग ऐसे ही बेच रहे थे दस्तरखान के लिए। पर हमेशा ऐसा होता है ना कि दस्तरखान लाल होना चाहिए, वो सुन्नत है, दस्तरखान लाल होने की सुन्नत की वजह से हमने यहाँ पे ये रख दिए है।
ताकि ये टेबल जो अच्छा लगे। और यहाँ पे मैंने कुछ लिपस्टिक के शेड लेके रखी हूँ और यही शॉपिंग इसके बीच में मतलब जो भी हम शॉपिंग कर रहे थे। और ये शेड बहुत खूबसूरत, बहुत ही प्यारा पिंक वेलवेट में है। पिंक मतलब वेलवेट कपड़ा जो होता है ना, एकदम मखमल का जो कपड़ा होता है, वैसे आपके होंठ नज़र आता है। ऐसा लगता है गुलाब की पंखुड़ी आपके होठों में है। इतना प्यारा कलर है ये, जो बहुत अच्छा लगा। और ये लाइनर भी बहुत अच्छा है। और ये सब मैंने ले ली हूँ, ये लाइनर जो है ये ली हूँ। और एक और लिपस्टिक लिपस्टिक है, बुलेट लिपस्टिक है। और ये लाइनर जो है पेंसिल लाइनर है, पेन लाइनर है, क्या बोलते हैं इसको। और लगाने में मुझे ये बहुत इजी लगता है, मैं दोनों रखती हूँ ताकि इससे मैं शेप दे दूँ। और जो वो वाला होता है जिसके अंदर ब्रश वगैरह होता है, क्या बोलते हैं मेरे को उतना याद नहीं, तो वो वाला इसलिए रखती हूँ ताकि उसको डार्कनेस मतलब कि उस पर कवर मतलब वो करते रहो, एक के ऊपर एक लगाते रहेंगे ना तो उससे अच्छा आँखों पे लाइनर अच्छा बैठ जाता है। तो इससे मैं शेप देती हूँ, तो दोनों मैं रखती हूँ लाइनर। और एक ये वाला लिपस्टिक का शेड लेके रखी हूँ ताकि ये भी एक न्यूड कलर तो कंपलसरी है, जब भी बाज़ार जाओ या लिपस्टिक की या मेकअप का कुछ करो तो न्यूड शेड तो मेरा लेना कंपलसरी, चाहे घर में रहे या ना रहे। तो ये जो लिपस्टिक है वो ली हूँ। और पिंक वाला जो है पिंक वेलवेट बहुत खूबसूरत लगा, पिंक वेलवेट में हो जाता है वो और जल्दी निकलता भी नहीं है। और जैसे कि आप निकालोगे जैसे ऑयल वगैरह से तो जल्दी निकल जाता है, पर ऐसा नहीं निकलता है, पानी से तो बिल्कुल भी नहीं निकलता है। और हाँ, ये मस्कारा है ना बहुत अच्छा है, मतलब ये चारों भी चीज़ें ली हूँ ना मैंने बहुत अच्छी ली। मैं ऑनलाइन वगैरह देखूँ या कोई ऐसे ब्रांड देखूँ तो वो सब में ना इतने ख़ास लगता नहीं है और सिर्फ नाम होता है, पर जो चीज़ का नाम नहीं होता ना वो काम बड़ा अच्छा करता है। तो ये सब ली हो और ये कंसीलर वगैरह सब इसी के अंदर रखी एक पाउच है जिसके अंदर इतनी सारी लिपस्टिक है, उसके अंदर लाइनर है, उसके अंदर कंसीलर है। और कॉन्टोरिंग के लिए मैं क्या यूज़ करती हूँ पता है आपको, लिपस्टिक <laughs> यूज़ करती हूँ जो है डार्क ब्राउन शेड में है, तो लिपस्टिक यूज़ करती हूँ मैं कॉन्टोरिंग के लिए। और ये जो बॉक्स है इसके अंदर मेरी सारी ज्वेलरी रखी है जो अभी मैं शादी में पहनने वाली हूँ। तो आपको एक एक करने, एक एक, एक एक के बाद मतलब जो जो हल्दी मेहंदी जो भी है सब आपको मैं इंशाल्लाह शेयर करूँ। और ये ब्रेसलेट मैंने चेंज करी है, ये वाला ले ली हूँ क्योंकि मम्मी को वो इतना ख़ास नहीं लग रहा था, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था, तो फिर मैंने ये ले ली। और ये गोल्डन में है और बहुत खूबसूरत लग रहा है। और ये है ना मैग्नेट है इसमें, ये खुद ब खुद चिपक जाता है। और दूसरी बात ये है ना कि इसको थोड़ा सा ताकत मतलब हल्की ताकत लगाने पे ही खुलता है ये, ऐसा नहीं खुलता है कि गिर जाएगा कहीं, ऐसा नहीं होता है। ये थोड़ी सी ताकत लगाने पे ही खुलता है ये। और ये हाथ में पहनने के या चाहे तो आप ऐसा पहनो या चाहे तो आप टाइट होके पहनो, मतलब ऊपर करके पहनो, बहुत अच्छा लगता है। और ये बॉक्स में सारी मैं ज्वेलरी रखी हूँ अपनी, और इंशाल्लाह मैं एक एक करके आपसे शेयर करूँगी क्या क्या मैंने ली हूँ। और ये आ, पिल्लो है जिसका वो कवर है, ये ब्रेसलेट का, पर अभी मैं इसको रख दूँगी, अभी नहीं पहनूँगी। देखती हूँ फिर मैं कब पहनती हूँ और ये बॉक्स के अंदर मैं रखी हूँ। और उसके बाद हो जाती है पैकिंग। तो उसके बाद शुरू होती है पैकिंग और यहाँ पे हम जो बॉक्स है उसके अंदर जो भी कवर मतलब कि ये शादी के रिलेटेड ही है और यहाँ पे जो कपड़े हैं उसको पैक करना था, उसको मतलब एक कैरी मतलब जो होता है ना जिसमें कपड़े वगैरह कवर जो रखते हैं, जैसे कि अभी अभी आपको मैं बताऊंगी। तो इस तरह के हमने बैग लेके रखे और इसी के अंदर जो है कपड़े हम पैक करके रखने वाले। और वही मैं देख रही थी कैसा करना है, आ, मतलब दस बार उसको निकालना रखना, दस बार मतलब सोच सोच के कैसा रखना है क्या करना है, तो वही वही रख रही थी। और थोड़ा सोच रही थी अच्छा है अच्छा कर लूँ, पर फिर उसके बाद जैसा हुआ वैसा मैंने रख दी और मैंने शायद आपसे शेयर भी नहीं करी। और ये सब करने में फिर टाइम गया है। फिर उसके बाद बहुत काम हुआ है, मतलब बहुत से काम हुआ हमारे घर में, वो करने के बाद और भी बहुत काम हुए, वो आगे आपको शेयर करूँगी। और बहुत अच्छा मतलब एक एक दिन ऐसा हो रहा है ना, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम रह रहा है, या शादी के रिलेटेड हो या कुछ और काम हो या कुछ और काम हो, तो हर टाइम मतलब कुछ ना कुछ काम रह रहा है, ताकि आ, मतलब कभी शिफ्टिंग कर रहे तो कभी बाज़ार जा रहे, कभी कुछ कम पड़ रहा है तो वो लेके आ रहे, तो इस तरीके से हमारे घर में चल रहा है अब। और अब तो एकदम करीब हो गया अक्टूबर, अक्टूबर जो है उसमें मेरे कज़िन की भी शादी है, उसके एक महीने के बाद, क्योंकि ट्वेंटी वन को उसकी भी है और जो मेरी बहन है उसकी भी नवंबर की। और मैंने डेट जो है मैं आज आपको बता दे रही हूँ। तो फाइनली मैं आपको मेरी बहन की जो डेट है वो बता दे रही हूँ कि नवंबर में जो ट्वेंटी वन है, सॉरी ट्वेंटी, ट्वेंटी जो तारीख़ होगी उसमें मेरी बहन की शादी है। और जो अक्टूबर में है तो मेरे कज़िन जो है, मेरी बड़ी अम्मी का जो बेटा है उसकी शादी है ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को है। तो एक महीने का पूरा फ़र्क है, तो इसलिए भी हम थोड़ा काम जल्दी कर रहे हैं। आप सोच रहे हैं कि अब एक महीना है तो आ, मतलब दो महीना समझ लो, क्योंकि अभी तो सितंबर चल रहा है, तो दो महीना है तो आप थोड़ा काम रुक रुक के भी कर सकते हैं, तो नहीं, क्योंकि बीच में हमारे एक और शादी है, हमारे घर में एक और शादी है। और एक एक दिन जैसा भी गुजरेगा मैं इंशाल्लाह शेयर करूँगी, और हो सके तो मैं अब वीडियो ऐड करने की कोशिश करूँगी कि बहुत दिन हो जा रहे हैं मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब शादी का जो चल रहा है तो वही उससे रिलेटेड वीडियो वगैरह ऐड करूँ, जैसे शॉपिंग चल रही थी तो फिर शॉपिंग ही शॉपिंग मैंने दिखाई आपको।
तो इस वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रही। तो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ पिज़्ज़े का डो बनाना। तो यहाँ पे मैंने कोई भी मेज़रमेंट नहीं ली हूँ, कम से कम मैंने एक खुद से मतलब इन अंदाजे से ऐड करी। तो यहाँ पे मैंने एक कप जो है मैदा ले ली थी और वन टीस्पून मैंने यीस्ट ले ली हूँ और नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार। और सिर्फ ये पिज़्ज़े का डो बना रही हूँ, मुझे पिज़्ज़े खाने का बहुत मन हो रहा था, तो फिर सब सामान मैंने देखे अवेलेबल है, तो फिर सोची मैंने घर में ही बना लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने नमक शामिल कर दी, फिर उसके बाद मैं टू टेबल स्पून दही ऐड करूँगी। और अगर आपके पास यीस्ट नहीं है तो आप बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और बहुत सी रेसिपी youtube पे मिल जाएंगी पिज़्ज़े डो की, जैसा मैं बनाती हूँ उस हिसाब से मैंने आपसे शेयर करी हूँ। और यहाँ पे सिर्फ पिज़्ज़े का डो की रेसिपी बता रही हूँ। यहाँ पे टू टेबल स्पून मैंने दही ऐड कर दी, ऑयल शामिल कर दूँगा। अब इसको गूंद लेना है और उसको गूंद लेना है, फिर थर्टी मिनट्स के लिए रख लेना है जब तक उसके अंदर फूगापन नहीं आ जाए। तो समझना आपका डो रेडी नहीं हुआ है। जब तक उसके अंदर फूगापन आ जाएगा तो उसको अच्छे से और गूंदना है और फिर इस तरीके से स्प्रेड करके मतलब जिसमें आप पिज़्ज़ा बना रहे हो वैसा रख देना है। और यहाँ पे अभी मैं स्टफिंग कर लूँगी। अभी पहले इसको कांटे की चम्मच की मदद से इसको होल कर दूँगी ताकि ये बर्गर ना बन जाए। और इसको मतलब आधा घंटा ऐसे ही रखना है गूंद लेने के बाद। और इसके अंदर जो है पूरा वो एक, मतलब यीस्ट के वजह से ना ये पूरा फूक जाता है, खमीर उतर जाती है पूरी और ये फूक जाता है। और यहाँ पे मैंने स्टफिंग कर ली, अब इसको पिज़्ज़े को मैं रेडी कर लूँगी। और बहुत टेस्टी यम्मी ये पिज़्ज़ा बना था। और फिर इसका होता है दूसरे दिन जिसमें हमारा मुफासा भाई साहब जो है घूम जा मतलब ऊपर चले जाता है वो ज़्यादातर। और ये जो हमारा घर जो अभी नया बना था ना उसकी टेरेस बनी हुई है ऊपर, तो मैं वही मैंने सोची जब मैं ऊपर चढ़ी रही तो आपसे वो भी शेयर कर लेती हूँ ऊपर का हमारा हिस्सा कैसा है। और यहाँ पे जो हमने जो रेंट पे दे के रखे हैं रूम, और ये जो टेरेस है इतनी सी <laughs> ये टेरेस है ये। और यहाँ पे हम ढूंढने आए थे मुफासा को, तो मुफासा जो भाई साहब है कहीं पे भी नहीं दिखा। हम लोग को लगा कि ये कहीं चले गए हैं, अब पता नहीं आता है कि नहीं। फिर मेरी बहन ने बोली अम्मी ये जो, क्योंकि ऐसा हुआ था हम जब बैठे थे ना तो एक अंकल उतर के गए, तो ऐसा और ऊपर है ना ऐसे दोपहर के टाइम कोई भी नहीं रहता है, तो उतर के गए ना तो है ना उसको लगा कि ना लगता वो घर में है, क्योंकि लोग के घर में भी चले जाता है, तो उसको ऐसा लगा कि घर में होगा ये, और ये अंकल ने बंद करके चले गए। तो जब हमने उसको ढूंढे तो फिर देखो हम उतर भी गए थे क्या हाँ ऊपर नहीं है, पता नहीं अब कहाँ चले गए। फिर वापस से ऊपर जाके मेरी बहन ने बोली कि मम्मी ये देखो ऊपर होगा वो रूम में बैठा होगा। तो ये भाई साहब इधर बैठे हुए थे और अंकल को हम लोग ने बोले कि बंद बोल दिए होते तो बोले नहीं वो नमाज़ के लिए हमें देर हो रहा था ना, तो फिर इस वजह से मैं बोल नहीं पाया, तो यहाँ बैठा था वो। इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।